नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आप सभी ने पराठे तो कई तरह के खाए होंगे, आलू के, पनीर के, प्याज के, पर आज जो मैं आपको पराठा शेयर करने जा रही हूँ इसके अंदर कोई भी फिलिंग नहीं है। ये है मसालेदार पराठा जो दही के साथ खाएं या अचार के साथ या कोई सूखी सब्जी के साथ, ये इतना टेस्टी लगता है ना, इतना बढ़िया पराठा बनेगा ना, आप रोज़ाना इसे खाएंगे। आप इसे ले सकते हैं नाश्ते में या फिर लंच में ले लीजिए। काफ़ी टेस्टी पराठा लगता है और ये मसालेदार ट्रायंगल पराठा है, जितना दिखने में मज़ेदार लग रहा है उतना ही खाने में भी अच्छा लगता है। चलिए पराठे के लिए सबसे पहले हम आटा गूंद लेंगे। तो सिंपल सा गेहूं का आटा ही हमें गूंदना है। देखिए एक बाउल ले लेना है और इसके अंदर हम ऐड करेंगे दो से तीन कटोरी गेहूं का आटा, इसी के साथ स्वाद के अनुसार नमक और आधी छोटी चम्मच तेल। तेल की जगह पर आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सभी को थोड़ा सा मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा कर कर हम पानी डालेंगे और आटा गूंदेंगे। तो देखिए ये जो ट्रायंगल पराठे हैं इसके लिए जो आटा है वो ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए ना ही ज़्यादा नरम। मीडियम आटा गूंदना है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा कर कर ही पानी ऐड कीजिएगा। कई बार क्या होता है हम ज़्यादा पानी डाल देते हैं और आटा नरम हो जाता है, तो ऐसी गलती ना करें। आटा जैसे ही तैयार हो जाए थोड़ा सा तेल लगा लें इस पर और अच्छे से एक बार फिर से मसल लेना है। मसलने के बाद इसके ऊपर और थोड़ा सा तेल लगाना है। देखिए बिल्कुल थोड़ा सा तेल, और इसे ढककर आपको पाँच से दस मिनट तक रख देना है। ज़रूर रेस्ट दीजिएगा, इससे आपके पराठे और भी अच्छे बनेंगे। यहाँ पर देखिए पाँच से दस मिनट हो गए तो ढक्कन को हटा लेंगे और आटा देखिए कुछ इस तरह से हो गया। अच्छे से मसल लेना है और देखिए ना ही ज़्यादा ये सख्त है ना ही ज़्यादा नरम है, मीडियम आटा ही, मीडियम सॉफ्ट आटा आपको गूंदना है। अब इसमें से हम लोई निकालेंगे थोड़ी सी बड़ी, क्योंकि पराठा जो है थोड़ा सा बड़ा और मोटा ही अच्छा लगता है और ये ट्रायंगल शेप का है, इसलिए दोनों तरफ से सूखा आटा छिड़क कर इसे आपको बेल लेना है। सबसे पहले आपको गोल रोटी बेलनी है, इस पर थोड़ा सा तेल लगा लेना है और हाथों की मदद से लगाइए ताकि हर किनारे पे मसाले और तेल लगे। अब थोड़ा सा हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक अच्छे से आपको फैला लेना है हर किनारे की तरफ, हर कॉर्नर पर अच्छे से। उसके बाद थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क ले और इसे इस तरह से एक फोल्ड कर लेना है। और उसके बाद थोड़े से धनिया के पत्ते और एक और ट्रायंगल शेप में इसे फोल्ड कर लीजिए जैसे मैंने किया है। अब फिर से सूखा आटा छिड़कना है गेहूं का और इसे बेलना है। अब देखिए ट्रायंगल पराठा जब भी बनाए तो इसे बेलने का तरीका देखिए, इसके जो कॉर्नर्स है, इसके जो किनारे, उसी तरफ आपको बेलन को लगाना है। और इसके लिए जो तवा है अच्छा गर्म होना चाहिए। अच्छे गर्म तवे पर पराठे को डाल दीजिए। जब ये हल्का हल्का सिकना शुरू हो जाए तो बस इस पर तेल लगा सकते हैं मेरी तरह, या फिर घी या फिर मक्खन, जो आप पराठों पर पसंद करते हैं। और देखिए बस इस तरह से पलट लेना और अच्छे से सेकना है। देख सकते हैं पराठा जो है कितना बढ़िया फूल रहा है, एकदम फूले फूले पराठे हैं और ये इतने टेस्टी लगते हैं ना। तो बस आपको इसे अच्छे से सेकना है क्योंकि ये थोड़ा सा मोटा है तो कहीं से ये कच्चा ना रहे, तो ये कॉर्नर से उसे अच्छे से प्रेस कीजिए और इसे सेक लीजिए। देखिए सेक कर तैयार है। इसी तरह से हम सारे बना लेंगे पराठे और देखिए एक नहीं फूलेगा, ऐसे ही ऐसे सारे पराठे फूलेंगे और ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब देखिए पराठे हो और उस पर मक्खन ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो बस इस तरह से जब पराठे बन जाए तो ऊपर से थोड़ा सा मक्खन डाल दे।
तैयार है। इसे आप खाएँ दही के साथ या ये देखिए बेसन वाली मैंने मिर्ची बनाई है। आप चाहें तो अचार के साथ या कोई भी आलू की सूखी सब्ज़ी, कोई भी सूखी सब्ज़ी, कोई ड्राई सब्ज़ी के साथ आप इसे ले सकते हैं। बहुत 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 ही अच्छा कॉम्बिनेशन लगता है। सुबह के नाश्ते में लीजिए, आपको मज़ा ही आ जाएगा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.